हम पिछले कई दिनों से कह रहे हैं कि आपको अब कोरोना के साथ जीने की आदर डालनी होगी क्योंकि कोरोना वायर्स आपकी जिन्दी से असानी से जाने वाला नहीं है यह वायरस लंबे समय तक आपके साथ रहने वाला है और आपको इसके लिए तयार रहना चाहिए इसी बात पे अब WHO ने भी मोहर लगा दी है WHO ने असंकर जताई है कि यह वाइरस एक महामारी की तौर पे लंबे समय तक इनसानों के बिच रह सकता है और यह भी हो सकता है कि यह वाइरस कभी पूरी तरह से खतम ही ना हो WHO ने इसकी तुलना HIV से करते वे कहा कि HIV की तरह इंसानों को इस वाइरस के साथ भी जीने की आदर डालनी होगी अब लोगों को कई तरह की सौधानिया बरतनी होंगी और इस वाइरस के वैक्सिन मिल जाने के बाद भी आगी का रास्ता असान नहीं होगा क्योंगी सब लोगों तक वैक्सिन पहुचाना असान नहीं है अब सवाल यह है कि फिर क्या किया जा सकता है अगर कोईना वाइरस लंबे समय तक हमारे साथ रहने वाला है तो हम इसके लिए खुट को कैसे तयार कर सकते है इस तयारी के मेडिकल साइंस समाज और मगनों ग्यानिक के नजरिये से उन पांच महत्पू सचाईयों को समझे जिनका सामना आपको और हमें करना है पहले सचाईया है कि यह वारस अब भी पूरी दुनिया में तेजी से फैल रहा है पूरी दुनिया में 46 लाग से ज्यादा लोग इससे संक्रमित हो चुके हैं और करी 3,7,000 लोगों की मौत हो चुकी है व्याद लोगों का इलाज अलग अलग तरीकों से कीया जा रहा है लेकिन अबी तक इसका कोई पुछता इलाज नहीं धूना जा सका दुसरी सच्चाईया है कि इस समय दुनिया में लाखहों या सायद करूरौ लोग ऐसे हैं जो संक्रमित का सिकार हो चुके हैं लेकिन उनमें कोई लक्षन दिखाई नहीं दें रहें ऐसे लोगों को एंसी पोटोमैटिक पेसंट कहा जाता है तिसरी सचाई यह है कि जो लोग संक्रमन का सिकार है और उनमें वाइरस की पुष्टी हो चुकी है उनमें से करीब 3-430 लोगों की जान खत्री में है यानि इस मामले में मित्यूदर फिलास तीन से चार प्ती सत्त है लेकिन अलग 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 देशों में इसके इस्तिती भी अलग है उधारं के लिए बेल्जियम के इस्तिती सबसे ज़्यादा खराब है बेल्जिय में करोला वायरस के मामलों में मित्यूदर करीब 16% है अमरिका में करीब 6% और भारत में मित्यूदर करीब 3-4% है चौती सचा यह है कि गंभी रूप से बिमार मरीजों की संख्या भी अलग-अलग देशों में अलग-अलग है 16 मैं तक आकरों के मुताबिक गंभी रूप से बिमार मरीजों की सबसे जादा संख्या अमेरिका में है जबकि भारत में इस सिती दीरे-दीरे बहतर हो रही है पिछले हपते तक भारत में कोर्ना वायरस तक पुल मरीजों में से करीब 9% लोग गंभी रूप से बिमार थे जबकि अब इनकी संख्या लगबग आदी रहे गई अब भारत में कोर्ना वायरस के सीव 4.8% मरीजों की इस्तिती गंभी रहे पांची सच चाइया है कि कोईना वायरस की वैक्सिन का इंतजार अभी बहुत लंबा है दुनिया भर में करीब 100 रिसर्च ग्रूप इस वायरस की वैक्सिन धुडने में जुटे है लेकिन वैक्सिन तयार होने में अभी करीब 12-18 मेने का समय लग सकता है बीरो रिपोर्ट सौर्ड न्यूज इंडिया सौर्ड न्यूज इंडिया को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटिस्ट न्यूज अपडेट के लिए